हेलो दोस्तों दिली से गेराई से आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत है क्योंकि आप लोग अपने किम्ती वक्त निकालकर आते हैं उसके लिए तो सबसे पहले मैं आप लोग को थैंक्यू बोलना चाहूंगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेज़ेगा ताकि आने वा क्या है कि वीडियो बनाता जाना दो बार तीन बार चार बार पांच बार दस बार बनाते जाना बनाते जाना लोग को समझ में है तो ठीक हो नहीं समझ में है तो जिस दिन स्टॉक भागेगा उस दिन तो पूरी दुनिया समझ जाती है है कि नहीं उस दिन तो पूरी दुनि 642.05 5 पैसे को भी याद रखेगा क्या 5 पैसे को भी याद रखेगा कि स्टॉक काफी अच्छा परफॉर्म करेगा थोड़ा सा पेशन्स रखेगा उसके बाद अब देखेगा इसका प्रॉफिट देने का तरीका और ये स्टॉक वहाँ पर ही आके अटक चुका है जहां से ये चलना सुरूक किया था ठीक है तो जहां से ये चलना सुरूक किया था वहाँ पर ये आके अटक चुका है पिछले 5 सल का अगर आप चार्ट देखोगे तो देख लिजे आपको ये चार्ट देखके यही पता चलता है कि भई लास्ट अंबी इस टॉक आया था और गिरावाट देखने को मिला था 40% का उसके बाद फिर देख लिजे किस तरीके से बीच-बीच में रुखता है और फिर तेजी देता है फिर रुखता है फिर तेजी देता है ठीक है उसी तरीके से अगर आप देखोगे तो यहां पर आप को एक बुली सकंडल आपको देखने को मिल रहा होगा जो की काफी ज्याधा बुली सकंडल आपको लाको कुदिख रहा होगा ऒल्ल्यू मअज देफ continue नहीं भागेगा बीच बीच में एक एक दो दो जो है red candle भी बनाता जाएगा continue भागेगा तब तो भाई सबको profit हो जाएगा तो कुछ लोग घबरा के base देते हैं तो ये वही price पे आपको मिला जहां से ये आया था थोड़ा बहुत उपर आपको देखने को मिला बस थोड़ा बहुत समझ लिजे तो ये एक बहुत बड़ा बोल सकते हो कि opportunity है यहाँ पर देखिए कि पिछले एक सालों में 14% का negative return दिया लेकिन पिछले केवल एक महिने में 35% से भी ज़्यादा return निकालके दिया पांच करोड भी बनाते हैं भाई सेम है कि ने वो भी मैनत कर रहा है भगवान ने उसको भी दो हाथ दिये दो पैर दिये सब कुछ सेम ही है बाड़ी का एक एक पार्ट सेम है लेकिन केवल आठ गंटे में कोई 500 रुपे बनाता है और कोई 5000 करोड भी बना लेता है फर्क बस इतना ही है परमोटर्स ने भी हिस्सेदारी खरीद रखी है देखेगा तो परमोटर्स ने 49% पहले इनके पास 45% ही हिस्सेदारी था ठीक है पबली के पास देखेंगे तो 50% से ज्यादा हिस्सेदारी था 54% अभी देखो तो 49% है मतलब complete on receipt किसके पास आचुका है पर मोटर के पास आचुका और कई पर बता रखाऊं कि ये company जो है baby care, skin care और कुछ industrial chemical या थोड़ा product बनाती है कह भेखल से baby product मतलब costumatic type का ये product बनाना start कर रही है तो आरती industry जो था ना उसने चीजों को डिलिस्ट कर दिया sorry, डिलिस्ट नहीं कर दिया क्या-क्या डिमर्च कर दिया है आरती ने आरती surfictance को डिमर्च कर दिया है कि ये beauty cream वगरा जो बनाना है वो ये बनाएगी और भाई आरती drugs को अलग बना दिया है और उसी तरीके से आरती chemical आपको अलग देखने को मिला तो सभी business उसको उसने क्या-क्या divide कर दिया है ये stock यहाँ से गिरता है तो भाई ये फिर चला जाएगा negative में पिछले बार 79% negative में था इस बार केवल 19% ही negative में sorry positive में अगर यहाँ से थोड़ा भी गिरा तो ये negative में चला जाएगा तो बहुत बड़ा opportunity create कर देगा फिर देख रहो ना तो गिरावट हर बार बुरी चीज़ नहीं होती है कभी-कभी गिरावट अच्छी चीज़ भी होते stock 400 में था 400 का stock फूर यहाँ 200% आपको दिख रहा है 1900 में चला गया था यह 1800 में था 100 रुपय का difference वो मुझे नहीं पता ठीक से लेकिन सोच लो कि 400 रुपय का share कहां से कहां चला गया था काफी बड़ा रिट निकाल के दिया था फिर और company के result के उपर focus किज़ेगा result quarter on quarter और year on year दोनो focus किज़ेगा पहले देखरेजे पिछले बार revenue 18% quarter on quarter जम किया था year on year 4% था operating profit अगर आप देखोगे यहाँ पर जो आपको बताया जा रहा है जो कि 2.5% था और यहाँ पर देखरेजे 232% था काफी ज़दा improvement था profit before tax 12% था यह quarter on quarter किवल 3 महिने में और year on year देखो तो 4458% था long term वाले को अच्छा benefit होता है अगर आपने सही चीज में long term investment कर रखा है तो ठीक है यहाँ आप देख सकते profit after tax 17% 19.7 कोई दिक्कत की बात नहीं है और इसके सारे competitor normally perform कर रहे है ऐसा नहीं है कि मतलब केवल यही अच्छा perform नहीं कर रहा है इसके सारे competitors उसी टाइप से perform कर रहे है देख रीचे मतलब अभी पूरा sector ही गिरा हुआ है पूरा sector तो आपको पता लगाना होगा देखना होगा कि आरतिस सर्फेक्टेंस long term के लिए अच्छा हो सकता है long term investment करने के लिए आप चाओ तो यह screenshot लेके पढ़ लो क्या यह stock overvalued है हाँ थोड़ा सा overvalued है क्योंकि यह अपने fair value से 20% उपर चल रहा है बस उतना ही और कोई दिक्कत वाली बात नजर नहीं आ रही है यहाँ पर अब यह premium पर है कि discount पर है तो भई 19% के premium पर दौट रहा है बाकी यह कोई advice यह recommendation नहीं है बिल्कुल नहीं है यह बस एक कि information purpose के लिए आपको बताया जारा कि चीज़े bottom पर अच्छे price पर मिल रहा है और अच्छा time भी है ठीक है फिर भी खरीदेने और बेचने से पहले अपने financial advisor से consult कर लिजेगा और अगा अब stock market में नहीं हो तो अपने dmit account इंजल में open कर सकते हूँ जहाँ पर आपका dmit account बिल्कुल free delivery charges free केवल 20 रुपीज लगता है यहाँ पर वो भी इंट्राडे में तो description में लिंक दिया गया है मिन्टो में जाके अपने dmit account वगर आपन कर सकते हैं बिल्कुल free में